तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज हम आपको लेकर आए हैं इलेक्ट्रिक वर्क की एक नई साइट पर, जहां पर आप टोटल इलेक्ट्रिक वर्क का काम सीखेंगे। तो सामने यहाँ पर देखेंगे तो दो रूम है, साइड में जीना है और साइड में लेफ्ट साइड में किचन है। आप देख सकते हैं इसमें भी लाइट फिटिंग की जाएगी। तो अब चलते हैं हम कमरे के अंदर और आपको दिखाते हैं किस प्रकार से हम फिटिंग करेंगे। और आप देख सकते हैं कमरे का साइज़ काफ़ी बड़ा है। और इलेक्ट्रिक के सामान की अगर बात करें तो हमने casing पट्टी, होल्डर, सीलिंग रोज से लेकर जो हमने सामान की लिस्ट बनाई थी, यहाँ पर लगेज की लिस्ट बनाई थी, वो कंप्लीट सामान हमारा यहाँ पर पूरा आ चुका है। और वायर आप देख सकते हैं, वायर के सामने बंडल रखे हुए हैं जिसमें दो 2.5 mm के बंडल हैं न्यूट्रल फेस के लिए, तीन 1.5 mm के बंडल हैं पॉइंट के लिए और एक mm का बंडल है इन्वर्टर के लिए। अर्थिंग का वायर इसके अंदर फिटिंग के अंदर हम नहीं डालने वाले हैं, क्योंकि मकान मालिक का कहना है कि इसके अंदर अर्थिंग का वायर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम सीधा इसमें फिटिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको सूत को लेफ्ट राइट से सीधा लेवल ले लेना है सूत का, और सूत को फटकार देना है ताकि हमारा सूत बिल्कुल सीधा रहे, capping हमारी टेढ़ी मेढ़ी ना हो। इस तरीके से आपको सूत को सेट करना है लेफ्ट राइट से बिल्कुल सीधा। और जहाँ जहाँ पर आपको स्विच बोर्ड उतारने वहाँ वहाँ पर आपको सूत को फटकार के capping को सेट कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ पर हमने स्विच बोर्ड लगाए थे वहाँ वहाँ पर हमने सेट कर दिया। यहाँ पर एक होल है जो कि हमने किचन की सप्लाई के लिए किया है, और इधर भी एक होल है जो कि हमने बॉल के आर पार किया है, उस तरफ होल्डर लगेगा, इस वजह से हमने इसमें होल किया है। तो यहाँ पर LED के लिए स्विच बोर्ड लगेगा जिसका सीधा सप्लाई नीचे के पावर बॉक्स के लिए जाएगा, जहाँ पर कूलर का पॉइंट लगेगा कूलर के लिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे लेफ्ट साइड में जिसके लिए हमने दूसरे कमरे के लिए सप्लाई देने के लिए होल किया है। तो यहाँ पर हम casing पट्टी को सेट कर दिया है और किचन के लिए भी यहाँ पर हमने सप्लाई दे दी है। किचन के लिए आर पार हमने होल करके सप्लाई निकाल दी है। casing पट्टी को आपको ठीक तरीके से सेट कर लेना है ताकि वह मजबूत और टिकाऊ हो जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्विच बोर्ड फिक्स हो रहा है और बॉक्स यहाँ पर कसा जा रहा है स्विच बोर्ड LED के लिए। तो यहाँ पर वायर की अगर बात करें तो यहाँ पर जो हमारी सर्किट बनती है वो रेड कलर का वायर है, ब्लैक कलर का है और येलो कलर का है। और जो नीले कलर के दो वायर हैं वह हमारे दो पॉइंटों के हैं, जिसमें एक पॉइंट हमारा LED का है जो कि मेन स्विच बोर्ड से कंट्रोल रहेगा, और एक है हमारा फ़ैन का। और सामने आप देखेंगे जो छोटा टुकड़ा निकल रहा है वो है हमारा फ़ैन का, सीलिंग फ़ैन का न्यूट्रल। न्यूट्रल को हमेशा आपको ब्लैक वायर में जोड़ना है और आपको अलग अलग वायर यूज़ में लेने हैं आपको फिटिंग करते समय। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो होल के बॉल के आर पार हमने होल किया था उसका न्यूट्रल यहाँ पर हमने ले लिया है। इसको हमने किस तरीके से लगाया है, वायर को फोल्ड करके हमने यहाँ पर इसको अंदर डाल दिया है और हमारा न्यूट्रल रह जाता है तो उसको हमने यहाँ पर निकाल दिया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ब्लैक वायर में हमने फैन का न्यूट्रल और हमारा होल के बाहर वाले बल्ब का न्यूट्रल इसमें सेट कर दिया है ब्लैक वायर में। तो यहाँ पर भी एक पॉइंट लगेगा साइड में इसके। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारे यहाँ पर हो जाते हैं 4 पॉइंट कंप्लीट, जिसमें हमारा एक फैन का है, एक LED board का है और एक अंदर के बल्ब का है यहाँ पर। तो आप सामने यहाँ पर देखेंगे वायर फोल्ड होके निकल रहा है। तो ये जो वायर है इसको बीच में से कट करके और यहाँ पर होल्डर लगाया जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर सामने फोल्ड होकर वायर निकल रहा है। और मैं आपको ज़रूरी जानकारी यहाँ पर दे देता हूँ। जब भी आप इलेक्ट्रिक wiring करो तो आपको ध्यान रखना है कि आपको फेज़ के लिए लाल कलर का वायर लेना है और न्यूट्रल के लिए काले कलर का वायर लेना है, और आप इन्वर्टर के लिए पीले कलर का या सफ़ेद कलर का वायर ले सकते हो, और अर्थिंग के लिए आपको ग्रीन कलर का वायर हमेशा लेना है, जिससे आपको भविष्य में कोई प्रॉब्लम आने पर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप आसानी से फिटिंग को रिपेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। वैसे यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमने सीलिंग रोज लगाया है जहाँ पर ट्यूबलाइट लगेगी, और सामने देखेंगे तो यहाँ पर बल्ब लगा हुआ है और स्विच बोर्ड हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो हमने दूसरे कमरे के लिए सप्लाई यहाँ पर निकाल दी है, सप्लाई दे दी है, अपनी सर्किट यहाँ पर दे दी है। इस पूरे पूरे बिल्डिंग की सर्किट एक ही होने वाली है। तो यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कहाँ कहाँ पर हमने सर्किट निकाली है। यहाँ पर हमने निकाली है किचन के लिए, और यहाँ पर इस कमरे में देखेंगे तो यहाँ पर साइड वाला कमरा है, इस कमरे के लिए भी हमने यहाँ पर सर्किट को निकाल दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वही वायर है हमारे, पीले कलर का, लाल कलर का और काले कलर का यहाँ पर हमने वायर को निकाला है। तो आपको फिटिंग को बिल्कुल ठीक तरीके से फिट करना है टाइम को निकाल करके। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा साइड में सीलिंग रोज लगा हुआ है उसका न्यूट्रल हमने यहाँ पर ले लिया है। तो इसको हम ब्लैक वायर में जोड़ देंगे और टेप कर देंगे ठीक तरीके से, और यहाँ पर हो जाता है। यहाँ पर भी एक पॉइंट लगेगा हमारा बल्ब का, तो उसके लिए हमने यहाँ पर न्यूट्रल को इस तरीके से निकाल लिया है सीलिंग रोज के न्यूट्रल में से। और एक वायर ये हमारा न्यूट्रल का हो गया, एक वायर और हम अलग से यहाँ पर ले लेंगे। ये देख सकते हैं आप साइड में सीलिंग रोज है। तो आपको एक वायर और ले लेना है इस तरीके से, जिससे हमारा होल्डर का पॉइंट बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा और आप होल्डर ठीक तरीके से लगा देंगे। तो यहाँ पर एक वायर और हम ले लेते हैं और इसको capping को फिट कर देते हैं ठीक तरीके से। तो आपको इसको फिट कर देना है। फिट करने के बाद में आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो हमारे न्यूट्रल वाले वायर हैं वो ठीक तरीके से जॉइंट हुए हैं या नहीं, उन पर ठीक तरीके से टेप किया है नहीं किया। और ये है हमारा 4x4 का बोर्ड जिसको हम कटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं आपको किस तरीके से यहाँ पर कटिंग करनी है। अगर आप आपकी capping जो टी प्रकार से आती है तो आपको 3 साइड से इसको काट लेना है, जिससे ये फिट से बैठ जाए और यहाँ पर होल्डर लग जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर होल्डर लग चुका है और आगे की प्रक्रिया आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जो हमारे वायर यहाँ पर स्विच बोर्ड पर आए हैं वह कौन कौन से हमारे प्रॉपर वायर हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारे तीन वायर थे रेड कलर के, उनको एक साथ हमने जॉइंट कर दिया है और न्यूट्रल को भी जॉइंट कर दिया है और हमने इन्वर्टर के वायर को भी हमने यहाँ पर जॉइंट कर दिया है। तो यहाँ पर हमारे जो ये गांठ लगा हुआ वायर है ये हमारा फैन का। आपको फैन का पॉइंट निकालते समय फैन के पॉइंट में गांठ लगा देनी है ताकि आपको इसका कोड पता रहे। तो यहाँ पर हमारी फिटिंग कंप्लीट हो जाती है। आप देख सकते हैं यह फिटिंग का सूट हमने फिटिंग हो जाने के बाद में यहाँ पर किया था, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप यहाँ पर इसकी Wiring देख सकते हैं हमने किस प्रकार से इसकी Wiring की है। तो यहाँ पर हमारे 6 पॉइंट आपको दिख रहे होंगे, टोटल हमारे 6 पॉइंट हो जाते हैं, एक LED का, एक बॉल के दूसरी तरफ का और 3 पॉइंट इसके अंदर लगे हुए हैं ट्यूबलाइट का और 2 होल्डर इसके अंदर लगे हुए हैं और एक हो गया हमारा सीलिंग फैन का। इस प्रकार से हमारे 6 पॉइंट यहाँ पर हो जाते हैं और इसमें लाइट हमारी चालू है, आप देख सकते हैं बिल्कुल कंप्लीट इसकी फिटिंग हो चुकी है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको इससे कुछ नॉलेज मिली होगी सीखने के लिए। और आप इलेक्ट्रिक से संबंधित अगर और वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हम वीडियो डालें तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पावर बोर्ड है, इसकी Wiring हमने कैसे की है। जो हमारे रेड कलर का वायर है उसमें रेड कलर में जोड़ दिया है, ब्लैक कलर का ब्लैक कलर में जोड़ दिया है। आपको इसी प्रकार से करना है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।